नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सभी को एन में स्वागत है। जन स्वास्थ्य पाठ्यक्रम में आप जानते हैं कि थ्री बुक्स हैं, उनमें से जो second book maternal and child health care के बारे में आपने जाना है पहले के पाँच यूनिट के बारे में। अब आइए आज हम डिस्कस करते हैं छठवीं वाला, उसका है कम्युनिटी हेल्थ वर्कर के ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के दायित्व। स्वास्थ्य कार्यकर्ता के दायित्व में ये मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य के अंतर्गत में कई तरह के रोल्स निभाना पड़ता है, जैसे कि गर्भावस्था से पहले से ही, यानी आपको ये जानना ज़रूरी है कि एक गांव के अंतर्गत कितने महिलाएं हैं और नए-नए शादी होकर कितने लोग आए हुए हैं एंड गर्भावस्था होने की संभावना कितने महिलाओं में है, ये पहले से ही आपको जानना ज़रूरी है। और जब कोई महिला गर्भावस्था की अवस्था में आते हैं तो उनकी देखरेख किस तरह से करना है, क्यों उन्हें नया महिला है उन्हें कुछ नहीं पता चलता, तो आप एज ए स्वास्थ्य कार्यकर्ता आपको ये अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है कि किस तरह से आहार लेनी चाहिए, किस तरह से आहार नुकसान कर सकता है या गर्भस्राव या गर्भपात कर सकती हैं, ये सारे जानकारी देना आपको आवश्यक है। और हर महीना एंटीनेटल केयर के दौरान उनको डॉक्टर तक पहुंचाना भी आपका योगदान है। इसके अलावा जब प्रसव काल आती है तो नॉर्मल डिलीवरी होने की संभावना क्या है और उसके क्या बेनिफिट्स है, ये भी बताना आपका ही कार्य है। मैं जानती हूँ आप सभी लोग पहले के जो चैप्टर्स हैं, पहले के जो पांच, वो सारे वीडियोस आपने देखा होगा। तो आज हम सिर्फ ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में जानेंगे। इसका क्या दायित्व है, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के क्या दायित्व है, आइए हम देखते हैं। उद्देश्य जो है, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के विशिष्ट कार्य व दायित्व समझ सकेंगे, लोगों तक राष्ट्रीय कार्यक्रमों की सूचना एवं लाभ पहुंचा सकेंगे, राष्ट्रीय कार्यक्रमों की रिपोर्टिंग कर पाएंगे, उनकी सफलताओं में मूल्यांकन के लिए अपेक्षित आंकड़े जमा कर सकेंगे, सरकारी या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस में अपना योगदान देकर स्वास्थ्य कार्यक्रमों को अधिक सुचारू बनाने में मदद कर सकेंगे। एक एक पॉइंट के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो इस तरह से है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता के कार्य।
माँ और बच्चों का टीकाकरण। गर्भावस्था से ही महिला को टेटनस टॉक्साइड के दो टीका लगनी बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं लगते हैं तो बड़ी बीमारी हो सकती है, जो टेटनस से होने वाली बड़ी बीमारी हो सकती है, जिसके कारण माँ और बच्चा दोनों को गंभीर बीमारी हो जाएगी। इसके अलावा भोजन और संपूर्ण का महत्व व तरीके बताना कि गर्भावस्था में किस तरह से आहार होना चाहिए और उस आहार में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, वसा, मिनरल्स और कई तरह के विटामिन तत्वों का भरपूर होनी चाहिए, ताकि इन सारे संपूर्ण भोजन से मिल शिशु को अच्छी तरह से वृद्धि और विकास होगा। इसके अलावा बच्चे और माताओं के लिए पोषण के स्तर को बनाए रखने में मदद करना चाहिए एंड महामारी के दौरान उन तक स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाना, उन्हें उससे बचने की उपाय बताना। इसका मतलब है कि कई तरह के एपिडेमिक्स गाँव में हो जाते हैं, जैसे कि कसरा या कुछ और महामारी हो सकती है, तो वो होने से पहले ही हमें प्रिवेंशन करना चाहिए। अगर हम प्रिवेंट नहीं कर पाते हैं तो अगर हो गया तो उस तो उस गर्भावस्था महिला को स्वास्थ्य सेवाएं वहाँ तक पहुँचाना भी आपका ही कर्तव्य है और उन्हें उस उससे कैसे बचना चाहिए ये भी बताना बहुत ज़रूरी होता है। और स्तनपान की महत्व भी बताना है कि स्तनपान जो है प्रसव के तुरंत ही आधा घंटे के अंदर अंदर या आधा घंटे के बाद स्तनपान शुरू करना चाहिए शिशु को। और पहले के दो या तीन दिन जो दूध आता है माँ का, उसको प्रारंभिक दूध कहते हैं। ये अल जो माता के स्तन से हल्का सा गाढ़ा सा और पीलापन होता है, जिसको बिल्कुल नहीं निचोड़ना चाहिए, इसको शिशु को पिलाने के लिए आदेश देना चाहिए। इसीलिए स्तनपान का महत्व भी आपको बताना चाहिए। प्रशिक्षित स्वास्थ्य कार्यकर्ता की योग्यताएं क्या हो सकती हैं, जैसे कि जो भी केंद्र सरकार के द्वारा या राज्य सरकार के द्वारा अफिलिएटेड जितने भी संस्थाएं हैं उनमें एक वर्ष का प्रशिक्षण कार्यक्रम करना चाहिए। इसके अलावा हर एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता को दसवीं की पढ़ाई होना बहुत ज़रूरी है, मिनिमम दसवीं की पढ़ाई होनी चाहिए। एंड स्वास्थ्य कार्यकर्ता का जो तन और मन स्वस्थ होनी चाहिए और स्वच्छ भी होनी चाहिए, उनकी बातचीत में ही कुशल होना चाहिए। जो बात लोगों तक पहुंचाते हैं तो वो लोग इन स्वास्थ्य कार्यकर्ता की बातों को लेकर प्रसन्न होना चाहिए। एंड कम से कम हज़ार की आबादी के लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता को काम करना चाहिए। एंड कर्मचारियों के साथ सत्संबंधी बनाए रखना चाहिए। कई तरह के प्राइमरी हेल्थ सेंटर के कर्मचारियाँ हो सकते हैं या एएनएम हो सकते हैं या पीडब्ल्यूडी, इस तरह से कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं उनके क्षेत्र में, स्वास्थ्य कार्यकर्ता के क्षेत्र में, उन सब कर्मचारियों के साथ तत्संबंधी बनाए रखें ताकि ये जो जो भी बातचीत होती है तो वो कुशल से वो अपना स्वीकार कर सके। स्वास्थ्य कार्यकर्ता के दायित्व। अपना क्षेत्र, हर एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता को अपना एक क्षेत्र दिया जाता है, तो उस क्षेत्र में स्वास्थ्य कार्यक्रम की काम शुरू करने से पहले उनको मानचित्र बनाना बहुत ज़रूरी है। मानचित्र में हम ये देखने को मिलता है कि जैसे कि उस गांव में या उस क्षेत्र में कितने घर हैं और एक एक घर में कितने लोग रहते हैं और उसमें कमाने वाले कितने हैं और पाँच साल के अंतर्गत लोग कितने हैं या अडल्ट लोग जो कितने हैं और उसके अलावा कई सारे कोई विकलांग है या नहीं है और कितना तक उस घर में पढ़े लिखे हैं और बुज़ुर्ग लोग कितने हैं। इस तरह से हर एक अपनी पूरी क्षेत्र का मानचित्र बनाना चाहिए। इसके अलावा उस क्षेत्र में कितने मस्जिद हैं और कितने मंदिर हैं और क्या कम्युनिटी हॉल कहाँ है और किस तरह के नाले हैं, इस तरह से गांव की हर एक छोटी सी छोटी बात से लेकर बड़ी बात तक हर एक मुख चित्र उनके मन में होना चाहिए, इसीलिए वो मानचित्र बना के रखना चाहिए। घरों का सर्वेक्षण। जब अपना क्षेत्र की मानचित्र बनाने के बाद हर एक घर में सर्वेक्षण करने के लिए जाना चाहिए और तब जाते हैं तो उनके साथ अच्छी तरह मिलजुल कर बातें करें और उनसे कई तरह के प्रश्न पूछना चाहिए ताकि हमें उन प्रश्नों के द्वारा आया इन्फॉर्मेशन से हमें ये असेस करना है कि इनका स्वास्थ्य किस तरह से रहने वाला है या उनके स्वास्थ्य के लिए हमें किस तरह से प्रोग्राम्स, नेशनल प्रोग्राम से वो उनके तक पहुंचा जा सके।
उसमें कुछ प्रश्न हैं जैसे कि कुल कितने घर हैं, उन घरों में कितने परिवार हैं, लोगों का शैक्षणिक स्तर क्या है, पाँच वर्ष से कम उम्र के कितने बच्चे हैं, वयस्कों की संख्या कितनी है, कितने लोग स्कूल या कॉलेज में पढ़ने जाते हैं, क्या घर में कोई अपंग है। इस तरह से कई क्वेश्चंस पूछने से हमें बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। जैसे कि पाँच वर्ष के कम उम्र के बच्चे कितने हैं। अगर मान लीजिए एक परिवार में हमें तीन बच्चे पाँच वर्ष के से कम उम्र वाले मिले तो हमें ये समझना चाहिए कि एक बच्चे से दूसरे बच्चे तक के बीच का जो गैप है बहुत कम है और वो फैमिली प्लानिंग प्रॉपर नहीं किया गया है, जिससे उन तीन बच्चों में से एक या अधिक बच्चे कुपोषण से पीड़ित हो सकते हैं। इस तरह से हमें कई तरह की जानकारी मिल जाती है। एक टेबल बनाना है इस तरह से कि ये क्रम संख्या, नाम, परिवार के मुखिया का, मुखिया से संबंध, उनकी आयु कितनी है और लिंग क्या है और रोजगार। तो इसमें रोजगार से हमें ये इन्फॉर्मेशन मिलता है कि वो कोई ऑफिस में काम करते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं या फार्मर है। इस तरह से हमें उनका मंथली इनकम कितना है ये जान सकते हैं। मंथली इनकम जानने के बाद उस परिवार की हमें संख्या पता चले तो उस परिवार को उतनी इनकम से कैसे चलाया जा रहा है वो हम अनुमान लगा सकते हैं। जैसे सपोज़ एक घर में हमें महीने में दस हज़ार कमा रहे हैं, लेकिन उनके घर में छः से सात लोग हैं, तो हर एक इंसान के लिए पूरे महीने में उनका एक हज़ार भी, एक हज़ार से ज़्यादा भी नहीं मिल पा रहा है। तो उसमें किस तरह के पोषण मिल सकती हैं, कैसे वो अपना घर संभाल सकते हैं इतनी कम पैसों से, वो हम अनुमान लगा सकते हैं। घर के सर्वेक्षण की तालिका, इसमें हर घर हर गांव को आपको जाना चाहिए और गांव या क्षेत्र का एक नम, नाम लिखना चाहिए। इसके अलावा वो गांव, उस ब्लॉक का नंबर या गली का नंबर या मकान का नंबर लिखना चाहिए और परिवार के मुखिया का नाम लिखे और परिवार का प्रकार क्या है, न्यूक्लियर फैमिली या जॉइंट फैमिली, ये ये लिखना चाहिए और परिवार के सदस्यों की कितनी संख्या है और प्रति वर्ष परिवार की कुल आय क्या है और मकान में कमरे की संख्या।
एक घर में अगर सात लोग रहते हैं और उनका कमरा अगर एक ही हो तो हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि अगर कोई संक्रमिक व्याधि किसी बच्चे में हो तो दूसरे बच्चे में फैलना आसानी है। क्यों? क्योंकि उनके परिवार के सारे लोग एक ही कमरे में सोते हैं। तो इस तरह से हम कहीं इंफॉर्मेशन पता कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुएँ घर में उपलब्ध है, ये भी जानना ज़रूरी है, जिससे हमें उनका लाइफस्टाइल कैसा है ये पता कर सकते हैं। जैसे कुछ प्रश्न है कि आपके घर में बिजली है है या नहीं, इस तरह से हमें टिक करना होगा। और रेडियो है या टीवी है, फ्रिज है, कंप्यूटर है, कैसेट, सीडी प्लेयर, टेलीफोन, कि इस तरह से क्या गैजेट्स हैं, और साइकिल, स्कूटर या कार। ऐसे हम इंफॉर्मेशन लेने से उनका लाइफस्टाइल पूरी पता चलेगी। और शौचालय है तो कितने शौचालय हैं, एक है घर के अंदर है या बाहर है, वो स्वच्छ है या नहीं। हो सके तो स्वास्थ्य कार्यकर्ता को उनके शौचालय के अंदर जाकर किस तरह से वो स्वच्छ रख रहे हैं वो देखकर उनको सजेशंस भी देना चाहिए कि किस तरह से स्वच्छता बनाए रखें। रसोई को भी विज़िट करनी चाहिए, रसोई में ये पूछे कि वो गैस है या नहीं। और पेयजल का स्रोत जैसे हैंडपंप है या तालाब है या नल के पानी, किस तरह से के पानी वो रोज़ लेते हैं। आप तो जानते हैं कि शरीर में सत्तर परसेंट तक जल ही होता है और हमें हर व्यक्ति को ढाई से तीन लीटर तक की जल लेनी चाहिए। तो यह जल शुद्ध और स्वच्छ होना बहुत ज़रूरी है। तो हमें ये अनुमान लगा सकते हैं कि ये नल के पानी ले रहे हैं या तालाब के पानी या आरओ के पानी। इससे हम किस तरह की बीमारी हो सकते हैं उन्हें समझा जा सके। अगर वे कुछ हैंडपम्प या तालाब के पानी या नल के पानी कुछ भी हो, उनको लग रहा है कि ये स्वच्छ नहीं है, तो उबाल कर ठंडा करने के बाद वो पानी पिए ताकि वो स्वस्थ बना रहे। परिवार में रोगों का इतिहास भी लेना ज़रूरी है। जैसे कि परिवार में किसी एक को डायबिटीज़ हो तो आगे की पीढ़ी को होने की संभावना है, या किसी को संक्रमिक व्याधि हो तो दूसरे को होने की संभावना है। तो हमें ये पूछना ज़रूरी है कि आपके घर में किस किस को क्या बीमारी है।
और उस बीमारी से आगे की पीढ़ी को कितना परसेंट आने की संभावना है, ताकि वो और उसके उपाय हमें बताना है ताकि वो जो बीमारी है उससे बच सके, आने की पीढ़ी बच सके। जैसे कि डायबिटीज़ किसी को है तो ये एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, तो आने की पीढ़ी को ना आने के लिए हम एक ऐसे लाइफस्टाइल उन्हें बताएँ ताकि उन्हें उस डायबिटीज़ से बच सके। पिछले छः माह में कोई मृत्यु हुआ या नहीं, ये पारिवारिक स्थल पर हमें पूछने वाले प्रश्न हैं। अगर मृत्यु हुआ तो किस कारण से हुआ है, ये सडन डेथ हुआ या कोई बीमारी से हुआ या कोई रोग, गंभीर रोग है जिसके कारण प्रॉपर ट्रीटमेंट ना मिलने पर हुआ, ये सारे कारण हमें पूछना चाहिए। एंड पिछले छः माह में कोई संक्रामक रोग हुआ या नहीं, अगर हुआ तो उस रोग का नाम पता करनी चाहिए और यह सारी डाटा गवर्नमेंट को हमें देना होगा। पोषणता की स्थिति घर में कि ठीक से पोषण मिल पा रहा है कि नहीं, अगर नहीं मिल रहा है तो कुपोषण की अवस्था में कितने बच्चे हैं या कितने बुजुर्ग हैं, ये लिखना चाहिए। परिवार कल्याण पद्धति का प्रयोग है या नहीं, अगर है तो उसे स्पष्ट करनी चाहिए। तो किस तरह के फैमिली प्लानिंग की पद्धति उन्होंने अपनाया है वो पूछना ज़रूरी है। रोगों की रोकथाम एक बड़ा काम है। इसे हम दो भागों में बांटते हैं। एक है स्वास्थ्य कार्यकर्ता के निवारक दायित्व, मतलब preventive duties of health worker. दूसरा है स्वास्थ्य कार्यकर्ता के उपचारात्मक दायित्व, ये है curative duties of health worker. तो स्वास्थ्य को बनाया रखे, बीमारी से बनाया रखना, वह है प्रिवेंटिव मेडिसिन। तो prevention is better than cure ऐसा कहा जाता है, लेकिन आज के टाइम में prevention is only the cure. कुछ डिसीज़ेस ऐसे हैं जैसे कि डायबिटीज़ है, आने के बाद हम कुछ नहीं कर सकते, तो इसीलिए प्रिवेंशन करना बहुत ज़रूरी है। प्रिवेंशन करना है, सबको ये अच्छा लगता है, ये शब्द सुनना या ये शब्द के जो मीनिंग देखकर उन्हें सबको अच्छा लगता है, लेकिन कैसे प्रिवेंट करना है?
कोई परिवार में कई तरह के लोग होते हैं कि मेरे पापा को ये बीमारी है, मुझे आने के संभावना है, तो मुझे कैसे बचना चाहिए, तो कैसे बचना चाहिए, कैसे आहार लेनी चाहिए, कैसे विहार करनी चाहिए, ये सारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता को बताना चाहिए। तो इसीलिए मैं आप सबसे ये आशा करती हूँ कि प्रिवेंटिव ड्यूटीज़ पे आप सभी का योगदान बहुत है, बहुत महत्वपूर्ण है। अच्छा, अगर प्रिवेंट नहीं कर पाए और कोई बीमारी आ गया है तो उसको क्या करना है, वो सेकंड पॉइंट है, वो है स्वास्थ्य कार्यकर्ता के उपचारात्मक दायित्व, that is curative duties of health worker. कि डिसीज़ आने के बाद उसको कैसे क्यूर करे और क्यूर करने के लिए हेल्थ वर्कर को क्या ड्यूटीज़ अपनाना है, ये दो महत्वपूर्ण बातें हैं। Preventive duties of health worker. गर्भवती महिलाओं को गर्भकाल में टेटनस टॉक्साइड की इंजेक्शन देते हैं। यह टीके दो दिया जाता है, गर्भावस्था के समय दो दिया जाता है एक महीने के अंतराल पर, जिसके कारण महिला और गर्भस्थ के शिशु दोनों सुरक्षित रहते हैं। जन्म के तुरंत बाद शिशु को बीसीजी के इंजेक्शन दिया जाता है। ये इंट्राडर्मल देते हैं और यह बीसीजी टीके ट्यूबरक्लोसिस डिसीज से बचाव करता है। इसके साथ साथ ओपीवी ओरल पोलियो वायरस की दो बूंद भी पिलाया जाता है। डेढ़ महीना, ढाई महीना और साढ़े तीन महीनों में डीपीटी और ओपीवी ये दोनों दिया जाता है। डीपीटी में डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टेटनस, इन तीन संक्रमित डिसीजेस से बचाया जाएगा। एंड नौवें महीने पूरी होने के बाद खसरा का यानी मीजल्स वैक्सीन दिया जाता है, ये सबक्यूटेनियस में देते हैं। इसके बाद नौ महीना और बारह महीने के अंदर एमएमआर के इंजेक्शन देते हैं। एमएमआर में मीजल्स, मम्स और रुबेला ये तीन रहते हैं और ये वायरल इन्फेक्शन से इससे बचाव करने के लिए बच्चे को दिया जाता है, ये भी सबक्यूटेनियस में देते हैं। उसके बाद फिर डीटी इंजेक्शन टीके देंगे और लास्ट में टीटी के टीके दिया जाता है। तो हर एक शिशु को ये सारे जितने भी टीके हैं देने का जो एजुकेशन आप सारे माताओं को देना चाहिए, वरना ये टीके नहीं दे तो ये बीमारी होगा, तो इस बीमारियों से बचना बहुत मुश्किल होता है और जानलेवा भी हो सकता है शिशु के लिए। एंड इसके इसीलिए सारे टीके देने को हम प्रिवेंटिव ड्यूटीज़ के अंतर्गत दिया गया है। एंड गर्भवती महिला गर्भावस्था के समय से ही रक्तचाप कितनी है, उनकी हीमोग्लोबिन कितना है और पेशाब ठीक से आ रहा है कि नहीं, इन सभी का जांच लेना बहुत ज़रूरी है। मानिए रक्तचाप गर्भवती महिला का अगर नॉर्मल तो 130 या 120 से 80 तक होनी चाहिए, बाई 80, परंतु 150 बाई 100 तक अगर पहुंच जाती है तो प्री एक्लैम्पसिया टाइप का कुछ बीमारी होगी, जिसके कारण जो है रक्त प्रसरण बहुत ज़्यादा प्रेशर बनी रहेगी और गर्भस्थ शिशु को भी नुकसान कर सकता है और महिला को भी। इसीलिए रेगुलरली हर एक महीना में हमें ये सारे जांच करनी बहुत ज़रूरी है। हीमोग्लोबिन, हमारे भारत देश में हीमोग्लोबिन बहुत कम मिलता है गर्भावस्था महिलाओं को। जैसे ही हमें पता चलता है कि आठ से कम पे जा रहा है तो हम तुरंत आयरन सप्लीमेंट्स देना चाहिए। एंड बल्कि गर्भावस्था महिला को शुरुआत से पहले के एक दो महीना छोड़कर बाकी महीनों से आयरन टैबलेट्स, कैल्शियम टैबलेट्स पूरी गर्भावस्था के दौरान चलाया जाना चाहिए ताकि ये एनीमिया ना हो और कैल्शियम की कमी ना रहे। और नवजात शिशुओं का जैसे ही पैदा हो जाते हैं उनको हम नवजात शिशु कहते हैं, उनका तुरंत बर्थ वेट जो बार हमें मेजर करनी चाहिए और लंबाई, बर्थ वेट जो है ढाई से तीन किलो की होनी चाहिए। अगर ढाई से कम है तो हमें ये मानना चाहिए कि वो लो बर्थ वेट का है। और लंबाई 50 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए, उससे कम हो तो शॉर्ट लेंथ हमें माना जाएगा। और उनके मानसिक विकास का आंकलन किस तरह से है, अगर मानसिक स्थिति गड़बड़ लग रहा है तो स्वास्थ्य कार्यकर्ता तुरंत ही उनको डॉक्टर से संपर्क करने की सलाह देनी चाहिए। मैंने कहा है कि नियमित टीकाकरण करना माता और शिशु के लिए आवश्यक है। इसके अलावा सामान्य स्वच्छता जो जनरल हाइजीन है और पर्सनल स्वच्छता कि किस कि रेगुलर जो है स्नान करना और ब्रश करना, बालों को ठीक रखना और स्वच्छ कपड़े पहनना और शिशु का भी स्वच्छ कपड़े पहनना, उसको भी ठीक से नहलवाना, यह सारा पर्सनल हाइजीन के अंतर्गत आता है। पर्सनल के बाद और घर का स्वच्छता बनाए रखना, घर में सफाई रखना बहुत ज़रूरी है और स्पेशली अपना घर का रसोई और शौचालय, इन दोनों की स्वच्छता रखना चाहिए। घर का होने के बाद सामान्य स्वच्छता, पर्यावरण का संरक्षण, सुरक्षित जल आपूर्ति, ठीक से जल और गंदगी की निकासी, स्कूलों तथा सार्वजनिक स्थलों की साफ सफाई, ये सारे स्वच्छता बनाए रखने में आप स्वास्थ्य कार्यकर्ता की रोल बहुत है। तो आप किस तरह से पर्यावरण की संरक्षण कर सकते हैं, किस तरह से जल का सुरक्षित बनाए रखा जाएगा और स्कूल और सार्वजनिक स्थलों में किस तरह से साफ़ सफाई करनी चाहिए, इन स, इन सारे सलाहें आप सब आप दे सकते हैं और बल्कि उसमें आप पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। इसके अलावा परिवार कल्याणकारी कार्यक्रम और माँ बच्चों के संतुलित आहार और पोषण, ये तो हमने बात कर ली है। और बुखार, डायरिया, मलेरिया, उल्टी तथा अन्य बीमारियों से कैसे बच सकते हैं, इसके लिए भी आप सलाह देना चाहिए। और राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रमों के बारे में, जैसे कि नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स बहुत सारे हैं। ये यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है और ये जन सुरक्षा योजना है और जन सुरक्षा और शिशु सुरक्षा योजना है। कई तरह के जो राज्य सरकार और केंद्र सरकार से किए जाने वाले स्वास्थ्य कार्यक्रमों के बारे में उन जनता तक, आपके क्षेत्र के घरों तक पहुंचाने का कार्यक्रम आपको ही करना चाहिए। इसके अलावा क्यूरेटिव ड्यूटीज़, अभी तक हमने प्रिवेंटिव ड्यूटीज़ के बारे में जाना है, अब हम क्यूरेटिव ड्यूटीज़ के बारे में। इसका मतलब है कि बचाव कितना भी करे फिर भी अगर कोई बीमारी आ जाता है तो उसको किस तरह से हमें इलाज करना है। डॉक्टर से पहले, डॉक्टर को संपर्क करने से पहले हम घरेलू इलाज किस तरह से करें वो सारा भी आपको बताना चाहिए। जैसे कि किसी परिवार में आपने ये देखा कि कोई बच्चा या माता को डायरिया हो रहा है, मीन तीन से अधिक बार लूज़ मोशंस हो रहे हों, तो उन्हें जैसे ही आपको पता चला तो आप तुरंत ही उन्हें ओ आर एस देने की प्रयास करें। ओ आर एस मतलब ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन है। इसमें sodium, chloride, potassium, citrate, glucose ये सारे होते हैं और जितना भी ये लूज़ मोशन के द्वारा जो जल जा रहा है शरीर से बाहर, उसको पूर्ति करता है। तो अधिक से अधिक लोग अगर तुरंत ही ओ आर एस पिएंगे तो जो डायरिया से होने वाली जो कॉम्प्लिकेशन है, जलाल्पता या डिहाइड्रेशन, उससे बच सकते हैं। ये अगर शिशुओं में होता है तो ये जानलेवा बीमारी है, तो शिशुओं को तुरंत ही ओ आर एस बिना डॉक्टर की संपर्क करे ये शुरू करवाना चाहिए। इसके अलावा अगर कोई भी शिशु को बुखार हो तो बुखार में सभी को पता है कि ये पैरासीटामोल देना चाहिए। तो पैरासीटामोल कितनी मात्रा में देना चाहिए, ये अगर किसी का भार पंद्रह किलो है तो इनका जो पैरासीटामोल का जो डोज होती है fifteen K G पर M G, fifteen M G पर के जी, तो फिफ्टीन एम जी पर के जी के हिसाब से देना चाहिए। अगर दस किलो का है तो उसे डेढ़ सौ एम जी तक की पैरासीटामोल पिलाना चाहिए हर डोज पे, और छः छः घंटे में या आठ आठ घंटे पे कितना बुखार आ रहा है, कितने घंटों के बाद आ रहा है, उसके अनुसार देनी चाहिए। एंड अगर चोट लग जाती है तो हर एक घर में फ़र्स्ट एड की बॉक्स होनी चाहिए और फ़र्स्ट एड बॉक्स के अंतर्गत क्या होते हैं आपने पहले चैप्टर्स में आपने देखा है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सभी लोग हर एक घर में फ़र्स्ट एड बॉक्स को लगाने के लिए आप एजुकेट करिए, ताकि कहीं सारे चोट आगे जाकर सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस या गंभीर बीमारी भी होने के चांसेस हो सकते हैं, तो उसे बचाव होने के लिए फ़र्स्ट एड बॉक्स यूज़ करने के लिए आप प्रयास करिए। तो इस तरह से हमने आपकी ड्यूटीज़ को आज जाने हैं। तो ये ड्यूटीज़ सिर्फ आप एग्ज़ाम लिख कर पास होने के लिए ना होकर अप्लाई करिए, प्रैक्टिकली अप्लाई करना चाहिए। आपको कोई भी क्षेत्र मिले, गवर्नमेंट की तरफ ये या कोई प्राइवेट में भी अगर आप काम करते हैं, तो आप हर एक घर में जो हमने बताया कि मातृ और शिशु के स्वास्थ्य के बारे में जितना आपने जाना है वो सारा आप अप्लाई करिए। और मैं आशा करती हूँ कि आप ये सब आ, करते रहेंगे, क्योंकि स्वास्थ्य कार्यकर्ता ही लोगों के साथ साथ रहते हैं। आप ही जो है उनको डॉक्टर तक ले जा सकते हैं, तो आप एक ब्रिज बनकर प्राइमरी हेल्थ सेंटर तक या कोई हॉस्पिटल तक आप ले आ सकते हैं। और अधिक से अधिक समय आप ही रहते हैं लोगों के साथ और आपकी भाषा आराम से वो लोग समझ सकते हैं, क्योंकि वो आप ही के क्षेत्र के रहते हैं। तो आप अच्छे तन और मन से और कुशलता से उनको ये सारे नुस्खे समझा सकेंगे। धन्यवाद।